Hello friends, welcome back to our channel. This is Rohan और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे IBPS PO की कंप्लीट स्ट्रेटजी के बारे में, ठीक है। तो उसमें मैंने क्या स्कोर किया था लास्ट ईयर, ठीक है, मेरा स्कोर कार्ड भी शेयर करूंगा और आपको बताऊंगा कि क्या चीज़ें, क्या-क्या सोर्सेज मैंने फॉलो किए थे इस स्कोर के लिए, ठीक है। स्कोर तो वैसे ठीक ठाक आ गया था, लेकिन क्लियर नहीं हुआ, वो एक अलग बात है। सो पहले देख लेते हैं हमारा क्या-क्या चीज़ें होती हैं। प्री में तीन चीज़ें होती हैं, तीन सिलेब, तीन हमारे टॉपिक्स होते हैं, जैसे कि एक ही हो गया इंग्लिश, ठीक है, एक सब्जेक्ट हो गया इंग्लिश, दूसरा हो गया क्वांट और लास्ट वन होता है हमारा रीजनिंग, ठीक है। वैसे ही मेंस में हमारे दो एक्स्ट्रा सब्जेक्ट ऐड हो जाते हैं, एक तो हो जाता है जीए और सेकंड जो होता है डिस्क्रिप्टिव, ठीक है। अब कट ऑफ की बात करते हैं कि last time, last year cut off क्या रही थी। तो प्री की जो कट ऑफ थी 49.75 थी, ये जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस तीनों के लिए सेम थी कट ऑफ। और मेंस की जो कट ऑफ थी वो थी 71 और 72, इन दोनों के बीच में थी, और ये कट ऑफ थी जनरल की, ठीक है। और ओबीसी की थी 69 पॉइंट समथिंग थी। और इस बार जो वैकेंसीज अभी फ़िलहाल आई हैं वो है 3049। काफ़ी बैंक है जिन्होंने रिपोर्ट नहीं किया है अभी, मे बी अभी इंक्रीज़ होंगी वैकेंसीज़ तो, ठीक है। लास्ट ईयर काफ़ी ज़्यादा वैकेंसीज़ थी तो इस वजह से थोड़ा सा कट ऑफ भी इफ़ेक्ट करती है चीज़ों को, ठीक है। और इस बार फ़िलहाल तो कम है, लेकिन देखते हैं अभी बढ़ती हैं या नहीं, कितनी बढ़ती हैं, थोड़ा सा वेट कर लेना, अभी फॉर्म फिल मत करना, ठीक है। तो चलिए मैं अपना स्कोर कार्ड दिखा देता हूँ। ये है मेरा प्री का स्कोर कार्ड, जिसमें मेरे इंग्लिश में थे 12 मार्क्स, ठीक है, क्वांट में थे 17.5 और रीजनिंग में थे 30। ओवरऑल जो स्कोर था 59.5 था, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 10 मार्क्स अबो थे कट ऑफ से, ओके। तो इस स्कोर के लिए मैंने क्या कुछ किया था वो भी मैं आपको बताऊंगा। और अभी चलते हैं हम देख लेते हैं हमारे मेरे मेंस में क्या स्कोर रहा था। तो मेंस में जो मेरा स्कोर था, इंग्लिश में था मेरा 9.5, ओके, और सॉरी इंग्लिश बोल रहा हूँ, रीजनिंग में था 9.5 और अटैम्प्ट मेरे हुए थे 17 या 18, इतने कुछ हुए थे। गलत काफ़ी ज़्यादा हो गया, इस वजह से स्कोर काफ़ी डाउन चला गया, ठीक है। और जीए में मेरा स्कोर है 11, इंग्लिश में था 21.75 और मैथ्स में था 11। अब 11 मार्क्स देख करके काफ़ी कमेंट्स आए थे, क्योंकि मैंने ये वीडियो पहले भी डाली थी स्कोर कार्ड की, तो उस पर काफ़ी कमेंट थे कि आपने क्या स्ट्रेटजी फॉलो की थी, कहाँ से आपने प्रैक्टिस की थी। तो वो सारी चीज़ें मैं इसमें डिस्कस करने वाला हूँ। जस्ट अभी जैसे ही ये स्कोर कार्ड ख़त्म होता है, ठीक है, इसके ऊपर डिस्कस ख़त्म होता है, तो फिर लास्ट जो बचता है हमारा डिस्क्रिप्टिव। तो डिस्क्रिप्टिव की कट ऑफ थी seven point eight point seven five. ये पता नहीं मैंने कहाँ गड़बड़ की थी, एक तो मेरा फर्स्ट टाइम था, ज़्यादा कुछ आइडिया भी नहीं था, तो मे बी मैंने क्वेश्चन गलत चूज़ कर लिया, क्वेश्चन चूज़ नहीं किया या फिर, ठीक है, और अटैम्प्ट कोई और कर दिया। सो गाइज़ ये है गाइडली का बंडल, ठीक है, और जो कि IBPS PO के लिए है और इसका प्राइस जो है 97 है, ठीक है। ऐसे ही लास्ट ईयर 2022 में IBPS PO का लॉन्च हुआ था, ठीक है। तो मैंने वो वाला कंप्लीट किया था, उसमें मैंने ये सारी चीज़ें की थी जो इस बार दे रखी हैं। जैसे कि फ़िलहाल आपको अगर ये 97 का आप परचेज़ करते हो, कोड लगाना होगा RJ12, तब आपको 97 का पड़ेगा, वरना 110 का पड़ेगा ये, ठीक है। तो एक्स्ट्रा डिस्काउंट के लिए एक तो आप कोड यूज़ कर सकते हो। अब इसमें देख लेते हैं हम क्या-क्या चीज़ें मिलती हैं। तो फर्स्ट जो है हमें मिलती हैं प्री के 20 मॉक्स, ओके। प्री के 20 मॉक्स हो गए, और जो है मेंस के भी मॉक मिलते हैं, 10 मेंस के मिल जाते हैं हमें मॉक, ठीक है। अब फिर मिलते हैं हमें सेशनल जो कि टेस्ट मिलते हैं प्री के और मेंस के। प्री के 15 मॉक मिलते हैं सेशनल, और मेंस के मिल जाते हैं 20। अब 15 जो प्री के हैं वो कैसे मिलते हैं, 5 5 मिलते हैं, मतलब कि 5 इंग्लिश, 5 उसके मैथ्स के और 5 रीजनिंग के, इस तरीके से। फिर मिलती है हमें 50 दिन की प्रीलिम्स का बंडल पीडीएफ कोर्स, ओके, जो कि डेली 50 दिन के लिए होता है ये, ठीक है। और इसका सॉल्यूशन भी होता है, सॉल्यूशन आपको वीडियो में भी मिलता है। नेक्स्ट मिलता है मेंस की बंडल पीडीएफ, जो कि 50 डेज़ का ही है ये भी, मतलब 50 पीडीएफ मिलेंगी आपको, ओके, पंद्रह, पचास दिन 50 डेज़ के लिए, ठीक है। और अगर आपको सॉल्यूशन समझ में नहीं आता है, जो पीडीएफ में सॉल्यूशन होता है अब वो आपको समझ में नहीं आता है, तो आप वीडियो सॉल्यूशन के थ्रू इसको समझ सकते हो, ठीक है। एक ये अच्छी बात है गाइडली की, ठीक है। इसीलिए मैं हर बार जो भी मेंस का पूछता है ना कि आप मेंस की तैयारी कहाँ से करते हो या कहाँ से हमें करनी चाहिए, तो मैं गाइडली का ही नाम लेता हूँ, ठीक है, क्योंकि उस पर आपको क्वेश्चंस काफ़ी अच्छे लेवल के मिल जाते हैं। IBPS PO और S B I P O, वैसे ही आपको पता है कि काफ़ी अच्छे क्वेश्चंस उसमें पूछे जाते हैं दोनों ही एग्ज़ाम्स में, ठीक है। तो उनके लिए गाइडली का बेस्ट है, क्योंकि उसमें जो पीडीएफ मिलती है मेंस की, उसके साथ साथ उनका वीडियो सॉल्यूशन होता है। मान लो आपको कोई क्वेश्चन है जो समझ में नहीं आया तो आप उसको वीडियो सॉल्यूशन के थ्रू समझ सकते हो, ईजीली समझ में आ जाता है, ठीक है। अगर आपके कॉन्सेप्ट अगर क्लियर हैं तो 101% मैं लिख के दे रहा हूँ कि आपको समझ में आएगा ही आएगा वो क्वेश्चन, ठीक है। बहुत कम चांसेस हो गए कि आपको क्वेश्चन नहीं समझ में आया सॉल्यूशन फिर भी, ठीक है। और नेक्स्ट जो आता है जो हमारा काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है डिस्क्रिप्टिव पेपर। तो डिस्क्रिप्टिव पेपर के 30 सेट मिलते हैं इसमें, 30 सेट जो आपको कंप्यूटर पे लगा सकते हो, ठीक है, रियल एग्ज़ाम जैसा, ओके। और ये दोनों ही लैंग्वेज में होंगी आपकी पीडीएफ्स, ठीक है, इंग्लिश में भी होंगी और हिंदी में भी होंगी, ठीक है। और सबके सॉल्यूशन मिल जाते हैं वीडियो, ठीक है। तो ये है, अगर आप ये करते हो तो इनफ है आपका प्री और मेंस डिस्क्रिप्टिव तक का पार्ट, ठीक है, वहाँ तक आपका बिल्कुल सही है, अच्छा कंटेंट मिल जाता है इसमें, आपको कोई और सोर्सेज फॉलो करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। बस एक चीज़ है कि इसमें है ना, आपको जीए के लिए एक अलग से करना होगा। जीए के लिए मैं बता देता हूँ, जीए के लिए मैंने किया था, जो मेरे 11 मार्क्स हैं, तो मैंने लास्ट ईयर किया था, आई थिंक ढाई, ढाई से 3 मंथ का मैंने करंट अफेयर किया था, ठीक है।
और वो मैंने किया था best 300 पीडीएफ से। और अगर आपको भी करना है, ठीक है, तो best 300 पीडीएफ आपको कहाँ मिलेगी, अगर ये आपकी क्वेरी है तो आपको उसके लिए टेलीग्राम ज्वाइन करना होगा। वो सारी चीज़ें हमारी पीडीएफ्स वगैरह टेलीग्राम पर ही मैं अपलोड करता हूँ, ठीक है, तो उसके लिए आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना। और बाकी जो है प्रैक्टिस के लिए पीडीएफ्स वगैरह भी उसी पर हैं, तो अगर टेलीग्राम आप ज्वाइन कर लोगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा, आपको वहाँ पर सारी पीडीएफ्स मिल जाती हैं, सारी अपडेट्स वहाँ पर मिल जाती हैं पहले। और जो मैंने ये वीडियो के थ्रू आपको बताया है IBPS PO Guidely का अभी लॉन्च हुआ है, तो वो भी मैंने आपको ऑलरेडी उस पर अपडेट कर दिया है टेलीग्राम पर, ठीक है। जो टेलीग्राम पर है उन्हें तो पता ही चल गया पहले से, तो आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, आपको पहले अपडेट्स मिल जाएंगी जल्दी ही। ओके सो गाइज़, अगर और भी आपकी कोई क्वारी होती है तो आप टेलीग्राम पर मैसेज कर सकते हो, वो अपना ओपन है, ठीक है। और या फिर आप कमेंट सेक्शन में भी मैसेज कर सकते हो। कमेंट सेक्शन में फ़िलहाल अभी कॉलेज के एग्ज़ाम चल रहे हैं तो ज़्यादा कुछ मैं ध्यान नहीं देता हूँ, ठीक है, देख ही नहीं पाता हूँ, टाइम ही नहीं मिलता इतना ज़्यादा, ठीक है। और टेलीग्राम पर फिर भी मैं देख लेता हूँ, ओके। तो ट्राई करेंगे, अगर आप कमेंट सेक्शन में भी डाल देना, कोई नहीं, मैं चेक कर लूँगा, देख के आपको वहीं पे रिप्लाई कर दूँगा। और जो भी दिक्कत हो या कोई भी क्वेरी हो तो पूछ लेना आप। और गाइज़ अगर आपको आप ये परचेज़ करते हो और आपको नहीं दिख रहा है ये परचेज़ में, ठीक है, तो आप क्या करना कि जब भी आप परचेज़ कर लो तो ऐप में जाना और परचेज़ हिस्ट्री या फिर वेबसाइट पे लॉगिन कर रखा है तो वेब वेबसाइट पे चले जाना और जो आप जाना फिर परचेज़ हिस्ट्री में, तो वहाँ पर आपको मिल जाएगा। और परचेज़ करने का लिंक जो है डायरेक्ट आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा इसका, ठीक है, डायरेक्ट आप क्लिक करके वहाँ से परचेज़ कर सकते हो। ओके, और गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और इस वीडियो में बस इतना ही रखते हैं। और फिर भी कोई क्वारी रहती है तो आप पूछ लेना। और नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू.